श्यवयपूर में भीशरबाड में प्रभावित हुए परिवारों को लगातार समा सेवी दे रहे हैं अपनी सेवाय जैसा कि आपको विदित है कि तीन अगस को आई भीशरबाड में लोगों का जीवन अस्वेस हो चुका था जिसमें घर में रखे समान से लेकर खाने तक का समान नहीं बचाता वह श्यवयपूर में लगातार समा सेवी अपनी सेवाय दे रहे हैं इसी करम में पॉपुलर फ्रांट ओफ इंडिया मैदान में डटा हुआ है आज पटेल चौक शियवपूर पर बाड़ प्रभावित हुए परिवारों को गद्दे कंबल बरतन वित्रण किये जा रहे हैं पॉपुलर फ्रांट ओफ इंडिया पहले तीन अगस्त से ही मैदान में डटा हुआ है प्रतम दिन पका हुआ खाना तीन हजार पैकेट लगाता दस दिनों तक प्रभावितों को पहुचा कर दिये गए लगवग एक हजार सुफाराशन किट लोगों तक पहुचाए गई वही दो ट्रक कपड़ा पहनने का भी पहुचाएगा बैडिकल कैम्प विभिन वाडो वा गाउ में लगाए गए जिसमें बारा कोटा सवई माधो पुरुशयपूर के डॉक्टरों में भी अपनी सेवाय दू है आज 800 गर्दे 800 कंबल 300 बर्तन सेट पीडित परिवारों को सर्वे कर परची के माध्यम से समाज सेवियों के द्वारा दिये जा रहे हैं इसके अंदर में जो लोग बार से पीडित हुए थे उन पीडितों को बिस्तर की प्रोब्लम आ रही थी हमारे बोलेंटरों ने बार्द पीडितों के घर पे जाके घरगर सर्वे किया तो सर्वे में बिस्तर की गद्दे की और बर्तनों की लोगों की परिशानिया आ रहे थी तो आज तेमिस तारी को एक पॉपलर फंट द्वारा केम्प लगा के लगबग आठ सो गद्दे कंबल और बर्तन हमने बार्द पीडितों को डिस्ट्रिबूट किये